नमस्कार भक्तों, जय माता दी। कैसे हैं आप सभी? भक्तों, आज एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके इस प्यारे यूट्यूब channel सिद्ध टोने टोटके की एक और नई वीडियो में। भक्तों, आज हम बात करने वाले हैं जो स्क्रीन पर मंत्र दिखाया जा रहा है उस मंत्र को किस प्रकार सिद्ध करें और उस मंत्र को बोलकर किस तरह किसी स्त्री को अपने पास बिस्तर में बुलाएं। भक्तों, पूरी विधि मैं बताऊंगा। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है भक्तों, तो कृपया करके YouTube channel को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक व शेयर कर दें। भक्तों, टोटका बहुत ही शक्तिशाली व असरदार है। हमने पहले भी कई टोटके बताते रहे हैं आपको, आगे भी अन्य नए नए टोटके बताते रहेंगे। तो वो प्राप्त करने के लिए बेल आइकन को अवश्य दबाइएगा। सब्सक्राइब किए हुए टोटके आपको सब्सक्राइब करने के बाद आपको नए नए टोटके प्राप्त होंगे, उन्हें देखिएगा और उनका लाभ उठाइएगा। चलिए भक्तों, अब इस भक्ति साधना की इस वीडियो में हम बात करते हैं किस तरह आप किसी स्त्री की योनि प्राप्त कर सकते हैं। भक्तों, पूरी विधि मैं बताने जा रहा हूँ, उससे पहले आपको एक जरूरी सूचना दे दूँ। भक्तों, ये टोटका करने से पहले गुरुजी की आज्ञा लेना आवश्यक है। तो गुरुजी की आज्ञा लेने के लिए जो डिस्क्रिप्शन है उसमें गुरुजी का नंबर दिया गया है, उस नंबर पर कॉल करके आप गुरुजी से आज्ञा ले सकते हैं टोटका करने के लिए। और यदि आप गुरुजी से कॉल किए बगैर आज्ञा लेना चाहें तो कमेंट में अपना नाम और स्त्री का नाम लिख दीजिए और यूट्यूब channel को सब्सक्राइब व वीडियो को लाइक कर दीजिए। इस प्रकार भी आप गुरुजी से आज्ञा ले सकते हैं ताकि आपका टोटका अत्यधिक सफल हो सके और आप उसका लाभ उठा सके। गुरुजी से आप अन्य समस्याओं का भी समाधान प्राप्त करवा सकते हैं जो आपके जीवन में आ रही है। समस्या कोई भी हो सकती है। सर्वप्रथम तो जिस समस्या की हम बात कर रहे हैं वही समस्या लेते हैं, किस स्त्री पर आप vashikaran करवाना चाहते हैं। उसके बाद यदि आप किसी सौतन से परेशान हैं, अपने शत्रु से परेशान हैं, किसी ने आपका जीना हराम कर रखा है, तो उन सभी समस्याओं के समाधान के लिए आप गुरुजी से संपर्क कर सकते हैं। चलिए भक्तों, अब इस मंत्र की सिद्धि के बारे में बात करते हैं देर ना करते हुए। इस मंत्र की सिद्धि आपको किस प्रकार करनी है वो मैं बताऊंगा। इस मंत्र की सिद्धि आपको करनी है, सर्वप्रथम आपको सर्वप्रथम आपको उस स्त्री के घर के बाहर चले जाना है। फिर उस स्त्री के घर के बाहर जाकर आपको यह मंत्र बोलना है। सर्वप्रथम आपको उस स्त्री के घर के बाहर यह मंत्र बोलना है। मंत्र यह है भक्तों, ओम नाम, उस नाम की जगह उस स्त्री का नाम मुझे छू दे स्वाहा। इस मंत्र को बोलना है उस स्त्री के घर के बाहर जाकर। फिर आपको उस घर की, उस स्त्री के घर के बाहर की थूक कर आ जाना है। भक्तों, जैसा ही आप यह कार्य करके आएंगे वो स्त्री आपके वश में होगी, आपके साथ संभोग के लिए तैयार होगी। विधि बहुत छोटी सी है, मंत्र बहुत छोटा सा है। सुविधा के लिए बड़े बड़े अक्षरों में केवल स्क्रीन पर मंत्र दिखाया है हमने भक्तों।
और कोई बात हमने स्क्रीन पर नहीं लिखी है। आपकी सुविधा हमारे लिए सर्वप्रथम है भक्तों। तो उम्मीद करता हूं भक्तों आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। यूट्यूब channel को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा, वीडियो को लाइक व शेयर कीजिएगा। धन्यवाद भक्तों, चलता हूं, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद, जय माता दी।